आप सभी को नमस्कार आज हम जो है जिंक के बारे में पढ़ेंगे जिंक एक बहुत ही महत्पूर्ण तत्तो है पाउधिय और हम लोग जन्तूं दोनों के लिए ये एक तरह का माइक्रो एलिमेंट है जो हमें जरूरत होती है हम सबसे पहले इसका जो परमाल करमांग को होता है वो तीस होता है हम जो एक सिरीज पढ़ रहे हैं उसमें तीस तक परमाल करमांग की यदि आप याद कर लेते हैं तो इतना परियाप्त है परियाप्त है पास होने के लिए लेकिन सफल होने के लिए इसके आगे भी याद करना पढ़ता है तो सबसे पहले हम परिच्छाओं म पास होना महत्यपूर्ण है तो यहां तक आप एकदम किलियर कर लीजिए जिंक जिसका सिंबल होता है कैप्टल जेड और इसमाल यन और इसका परमाणु भार होता है 65 या 65.4 परमाणु क्रमांक परमाण। या आपका एकामिक नंबर इसका कितना हो गया 30 उसके बाद ए्टामिक बेट पे ये सिंबल को याद करिए परमालुकर्मांक के याद करिए परमालुभार याद करिए उसके बाद हम इसका इलेक्ट्रानिक बिन्यास देखते हैं इलेक्ट्रानिक बिन्यास में आप ये जानते हैं परमाळु करमांक बराबर इलेक्ट्रानों की संख्या एक बार फिर से देख लें इलेक्ट्रानों की संख्या बराबर इलेक्ट्रानों की संख्या भी 30 होगी और प्रोटानों की संख्या भी 30 होगी इसका हम जो है नाभिक में इसके इसके नाभिक में 30 प्रोटान होगे ये कनफर्म हो गया और यह दिया 65 इसका परमाल भार है तो यहां पर इसके 35 न्यूट्रान हो गए कितने हो गए 35 न्यूट्रान हो गए तो इस तरह आपने देखा कि यह जो है इसके नाभिक में 30 प्रोटान और 35 न्यूट्रान है इसकी एक स्ट्रक्चर संद्चना हम बना लेते हैं देखे सबसे पहले में क्या होगा इसके दो इलेक्ट्रान होगा कितना होगा भाया दो इलेक्ट्रान दूसरे में कितना होगा इसके इसके दूसरे में होगा आपका आठ इलेक्ट्रान होगा एक एलेक्टरान, दो एलेक्टरान, तीन एलेक्टरान, चार एलेक्टरान, पांच एलेक्टरान, छे एलेक्टरान, साथ एलेक्टरान और आठ एलेक्टान इसके बाद वाले में कितना होगा इसके बाद वाले में क्या होगा दो आठ और लास्ट में दो तो बीच में आपके अठारा इसके बाद वाले में आपके कितने होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा चाउदा पंदरा सोला सत्रा ठारा ये अठारा एलेक्टरान होगे इससे जो सबसे बाहर में होगा जिसे हम फोर यस्टू कहते हैं इसमें दो एलेक्टरान होगा एक एलेक्टरान यहां है एक एलेक्टरान यहां सबसे बाहर में दो एलेक्टरान तो हम यहां पर आपको यह अभी हमने आपको यह जो बताया दो आठ अठारा दो यह बोर बरी के अनुशार electronic बिन्यास है देखें ये जो हम बार बार electronic बिन्यास करते हैं वास्तों में ये जो है इस तरह पाया जाता है और ये जो मैं बेवस्था आपको दिखा रहा हूँ ये 3D बेवस्था है ये पूरा कोस सहित आपस में नाच सकते हैं कभी एक कोस दूसरे कोस को कभी काटेगी नहीं आपस में ये ऐसे ऐसे करके ये नाच सकते हैं यानि कि ये एक रिक्दम फ्री होते हैं 3D होते हैं आब यहाँ पर इसका electronic बिन्यास देखे बोरबरी के अनुसार 2, 8, 18, 2 हो गया 1 is 2, 2 is 2, 2 पे 6 3 is 2, 3 पे 6 4, S, 2, 3, D, 10 ये इसका electronic बिन्यास हो गया देखें यहाँ पर 4, S, 2, 3, D पूरे complete orbital होते हैं इसमें 4, S, 2, 3, D, 10 अब इसके बाद वाला जो एटम होगा वो 4, यहाँ पर देखें जो 4, S, 2 के बाद अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ 4, P 4, P अभी खाली होगा है इसमें P orbital खाली हुए यह जो खाली orbital है इसका आपको mechanism यह जो है एक catalyst की तरह भी हैप करेगा भाई जब P orbital इसका खाली है तो कभी-कभी electron यहाँ पर आखी रह सकते हैं ठीक है? electron रह सकते हैं इसके लिए जो है आप यह यहाँ पर जो है यह D orbital जो है यह P orbital इसका खाली है तो इसका यूज हम बाद में देखेंगे लेकिन बच्चों इतना आप जानें आप देखें इसके सबसे बाहरी कोस को संयोजी कोस कहा जाता है और संयोजी कोस जो होती है इसे मेंसे elektrarn लिए और दीए जाते है तो इसके सबसे बाहरी कोस में दो elektrarn है यह जब दो elektrarn दे देता है तो यह ZDN plus बन जाता है क्या बन जाता है जड़ियन प्लस यह अबके जड़ियन का elektronik बिन्यास है जड़ियन जिंक का और जब ZN से 2 electron निकलते हैं और एक बात बताएं zinc में केवल 2 plus पाया जाता ना plus 1 पाया जाता है ना plus 3 पाया जाता है ना उससे आगे पाया जाता है केवल zinc जो है plus 2 पाया जाता है क्योंकि ये अपने बाहर के केवल electron देता है बास ठीक ये electron दोनों दे देता है इसलिए इसमें जो है आपका ये electronic बिन्यास होगा तो ये आपका electronic बिन्यास हो गया परिच्छा में zinc का भी आता है और जेडियन प्लस का भी आता है और इससे आपको electronic बिन्यास करना तो आता ही है इन हर एक atom का हर एक कोस के उपकोस का जो है आपको क्वांटम संख्या निकालना बताया जाएगा और परिच्छा में बहुत आता है इसलिए मैं बार बार आपको एक एक तत्तो का इसलिए बता रहा हूँ अब देखिए आपके घर परिवार में जो है देखिए ये फ्राइदान होता होगा देखिए आएसे देख लीजिए फ्राइदान बहिया ये फ्राइदान जिंक का बना हुआ है जिसे आप जस्ते का कहते हैं भीया जाएं जस्ते का दे दीजिए ये देखें ये पववा है जिससे दूद ना पा जाता है पववा नहीं ये आधा लीटर 500 एमिल है यहां गणित भी है अगर 500 एमिल अपने बच्चों को समझाए कि 500 एमिल क्या होता है तो ये भी एक तरह की गणित है बहराल हमें इसके मेटल से मतलब है ये जस्ता है अब ये प्रस नो इससे तो भाई दूद ना पा जाता है बात खतम चलिए अब इसमें फ्राइदान में आपने पानी गरमाया होगा चाय बनाया होगा ये जस्ता है जिसे जिंक कहते है आई ये मैं बताना क्या चाता हूँ सपोस्ट डेट जब यहां पर आग लगाई जाती है यानि कि आग से गरम किया जाता है तो पानी उपर वाला कैसे गरम कर जाता है आग इसके अंदर कैसे होकर जाती है भाई देखे सोचिए न देखे सोचना ही भी ज्यान है सोचना कारण जानना भाई मैं आपको जिंक पढ़ा दिया आप याद कर लोगी इलेक्टरानिक बिन्यास इसका डाइग्राम इस्ट्रक्चर आप परिच्छा में लिट के पास हो गए खतम हो गए लेकिन कुछ तो है इसमें जो इसके अंदर जो मेटल होती है मेटल में बैकेंट आर्बिटल होते है जब पानी गरम किया जाता यानि कि जब आप इसमें पानी रखकर या दूद रखकर नीचे से गरम करते है तो जो एनर्जी होती है सबसे पहले इस जस्टे के डी आर्बिटल पी आर्बिटल पी आर्बिटल बैकेंट होता उसमें जाता है उसमें जाने के बाद ठीक है इसमें चला गया तो फिर इसमें से इसमें चला जाता है जो पानी वाने अलू होते हैं देखे यानि कि जो जिंक के इलेक्टरान होते हैं ठीक उसमें जाता है वो इलेक्टरान उसको देते हैं एक चीज आप ध्यान देजिए ये जिंक नाम और ये जेडियन सिंबल देखे ये मनुस सो द्वारा बनाया गया है यह सब तेयोरी है प्रैक्टिकल क्या है कि मेरा सरीर मेरा हाथ यह हैंडल यह सब कुछ इलेक्टरान से बने है इलेक्टरान भी एक नाम है एक डेंसिटी होती है यह हर चीज होता क्या है कि जो पानी भारा रहता है तुम्हें electron इतनी compact तरीके से हैं कि आग उसको पिघला नहीं पाती है लेकिन अगर वही एक 1000 temperature कर देंगे ति ये भी पिघल जाएगा इसलिए ये क्या होते हैं ये electrons क्या होता electrons से उर्जा जो है पानी में जाती है और इसके electronों में disturbance नहीं होता है ये मैं आग को बचाना चाहता था कि आग जो है जस्ते के electronों में जाती है इसके electron होते हैं और ये electron ऊपर वाले को दे देती हैं इसमें electronon का चालन पाया जाता है electron move करते हैं इसी वज़़े से धातव में current मारती है current जाता है धातव में चाहे तांबा हुआ, लूहा हुआ, जस्ता हुआ, एलमूनियम, हुआ, चांदी हुआ, सुना, ये सभी temperature को बरदास कर सकते हैं, temperature को चलाती हैं, electric city को भी चलाती हैं, तो बाइरहल आपने यहां यह, मैं थोड़ा सा आपको काराण जानव गहराई बता रहा था, और एक चीज जिसे हमारे सरीर में भी जिंक की कमी हो जाती है, हमें भी जो multi vitamins लेते हैं, या हम जो भोजन, कोई भी पेल पौधा या कोई भी चीज खाते हैं, तो उससे हमें जिंक मिलता है, अगर पौधों में जिंक की कमी हो जाती है, तो उसमें कली सही से नहीं लगता है, या फल लगत गिर जाता है आप देखिए गेहूं में जिंक की कमी हो जाती है तो जिंक डाला जाता है इस्पिसल जिंक लाके डाला जाता है उसमें जो है भूरे रंग के चकते पढ़ने लगते हैं तो पौधों में भी जिंक की बहुत जरूरत है तो आगे इसका बिस्तिरित आपको मैं बत यानि कि जो हम चावथी आपकी आवर्त पढ़ रहें यह चावथा आवर्त है क्या है? चावथा आवर्त है और यह बारवावर्ग है तो इह सम में इसमें किवल जिंक, चावथी आवर्त में जिंक के ही D-block में आईसा जो केबल एक संह ओजकता बेक्त करता ठीक है ये एक से अधिक नहीं सो करता है लेकिन ये भी जो है आपका जो है जो D-block element है रंगीन-योगी बनाते हैं ocalyptic properties so करते हैं क्यों क्यूंकि इसमें P-block element भी P-block जो होता है P-Arbital भी IMPATY होता है इसके महत्तोकों हम आगे डीटेल में पढ़ेंगे तो यहाँ पर बच्चों आप जेडियन इसका सिंबल परमाल करमांक इसका जो है होता है 30 क्या होता है परमाल करमांक होता है इसका 30 और इसका परमाल भार होता है 65 यह आप जानेंगे इसको पढ़ेंगे, समझेंगे इस वीडियो में इतना ही मैं गुलाब चिन मौरा साइंस टीचर धन्यवाद